तो चलिए <clears throat> लास्ट क्लास के अंदर हमने departmental के छोटे छोटे कॉन्सेप्ट से लेके थोड़े बड़े कॉन्सेप्ट भी देख लिए थे। और इसमें आप देखोगे तो मेजरली जो अभी डिपार्टमेंट अगर मुझसे पूछे ना सर हम डिपार्टमेंट पढ़ तो रहे हैं लेकिन एक्चुअल बता दीजिए departmental है क्या, तो मेरा जवाब होगा departmental जो है वो बड़ी सीधी सी बात है कि खर्चों को उसके सेगमेंट के हिसाब से बांट देना। तो सर इसमें सीखने वाली बात क्या है? तो सीखने वाली बात सिर्फ मात्र एक है कि कई बार स्टॉक एक दूसरे से इंटरचेंज होता है, उसके ऊपर प्रॉफिट कैलकुलेट कर लेना, और दूसरा कुछ खर्चों के बारे में ना बताया हो तो अपने सोच समझ के हिसाब से उसको हमें बांट देना, और कुछ ऐसे खर्चे जो कि पता ही नहीं चल रहा तो उसे कहाँ भेज देना, जर्नल प्रॉफिट एंड लॉस में। तो आज हम करेंगे जिसके अंदर ओपनिंग और क्लोजिंग दोनों के ऊपर रिजर्व रहेगा और इनफैक्ट आपको जीपी रेट भी नहीं देगा तो क्या करेंगे, क्योंकि क्वेश्चन शो क्यों नहीं हो रहा है यहाँ, एक मिनट अपडेट कर देता हूँ इसे मैं। अपडेट होने में बड़ा टाइम ले रहा है आज ये। हम्म, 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 हम्म। यहाँ अपडेट नहीं हो रही, यहाँ अपडेट हो चुका है, एक मिनट दीजिएगा। यहाँ तो अपडेटेड है। हम्म। रुक जाइए जब तक अपडेट नहीं हो जाता ये, बस एक मिनट लगना है।
टेस्ट के जस्ट नीचे। हम्म। आजकल ड्राइव भी अपडेट नहीं होता, बताओ जल्दी से। हो जाओ भाई। यहाँ पे दिखा तो रहा है सिंक्ड, लेकिन क्वेश्चन नहीं शो कर पा रहा। दोबारा देख लेते हैं इसको ओपन करके। चलिए इसी पे ही आ गया। <clears throat> चलिए एक क्वेश्चन देखते हैं पहले हम। कितने डिपार्टमेंट है? दो। हाँ, हाँ। सर दो डिपार्टमेंट, एक डिपार्टमेंट, दो डिपार्टमेंट, टोटल की आपकी इच्छा मैंने कहा है बनाने तो बनाइए, अदरवाइज नो नीड, तो मैं बना नहीं रहा। तो यहाँ पे दो डिपार्टमेंट और आ गए।
Trading and profit and loss account. चलिए सर, क्या कहता है क्वेश्चन में देख लेते हैं, उसके अकॉर्डिंग ही करेंगे हम। सर हिंदी मीडियम नोट्स में नहीं, हिंदी मीडियम में तो नहीं अवेलेबल होगा नोट्स, तो ये तो किताब के प्रैक्टिकल क्वेश्चन है। कहता है the following balance were extract from the books of Vijay, you are required to prepare departmental trading and profit and loss account year ended 31 दिसंबर 2017। तो एक बात का आपने ध्यान रखना है कि जब कभी भी, जब कभी भी आपको पूछा जाए ट्रेडिंग अकाउंट तो सिर्फ ट्रेडिंग बनाना है और जितना पूछा जाए उतना आपको काम करके दिखाना है। After adjustment unrealised departmental profit, तो जो हमारा प्रॉफिट होता था ना स्टॉक रिजर्व, उसको एक और नाम से जानते हैं अनरियलाइज प्रॉफिट। तो कहीं एग्जाम में ऐसा आ जाएगा यार ये क्या पूछ लिया अनरियलाइज प्रॉफिट, तो वही बोल रहे हैं वो घुमा फिरा के। कहता है ओपनिंग स्टॉक दोनों में है, तो सर सबसे पहले इधर आ जाएगा to opening stock, opening stock, ये डिपार्टमेंटल ए departmental बी कितने का है 50 और 40। ये सवाल आपको मिलेंगे, जो एक्स्ट्रा सवाल मैं करवा रहा हूं ना, ये सवाल आपकी किताब के प्रैक्टिकल प्रॉब्लम में मिलेंगे आपको, इस तरीके के सवाल, क्योंकि थ्योरेटिकल में जितने हैं वो, आ, इलस्ट्रेशन वो साथ के साथ प्रैक्टिकल भी कुछ क्वेश्चन कर रहे हैं हम। टू परचेज, टू परचेज, क्योंकि पहले था नहीं हमारे सिलेबस में डिपार्टमेंटल, तो अभी इंट्रोड्यूस किया है, तो आपको ज़्यादा क्वेश्चन bcom वाले नहीं मिलेंगे, तो इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा देखोगे या तो सीए वाले क्वेश्चन मिलेंगे या सीएस वाले मिलेंगे, ऐसे करके। बाय सेल्स, बाय सेल्स, तो सेल्स की हम बात करें तो 10 लाख और डिपार्टमेंटल ए की बात थी, और बी में कितना आ जाएगा 15 लाख रुपए, ठीक है। आगे कहता है जनरल एक्सपेंस इनका departmental 1,25,000 which is in the divided ratio of sales. तो जनरल एक्सपेंस किसका पार्ट है, पी एंड एल का, ठीक है। तो general expense P and L का पार्ट है सर। तो general expense sir, general expense कितना दे रखा है हमें क्वेश्चन में दे रखा है 1,25,000। बोला गया इसको सेल्स के रेशियो में बांट दो, तो सेल्स हमारा है टेन इज टू फिफ्टीन, या फिर आप बोल सकते हो टू इज टू थ्री। तो टू इज टू थ्री के रेशियो में बांटते हैं हम इसको, 1,25,000 डिवाइडेड बाय फाइव इंटू में टू, तो सर 50,000, टू जनरल एक्सपेंस।
पचास हजार और थ्री पिचहत्तर हजार। यहां तक किसी बच्चे को कोई समस्या है तो बताइए, यहां तक किसी बच्चे को कोई समस्या है तो बताइए, बताइए किसी को कोई समस्या है तो। मैंने कितना लिख दिया, एक जीरो कम लिखा, चलो बढ़ा दिया। नो, सभी बच्चों ने बोल दिया सर यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब आगे क्या क-, पढ़ते हैं, कहता है you also supplied with the following additional information. कहता है जो क्लोजिंग स्टॉक departmental ए का है, तो यानी सर क्लोजिंग स्टॉक बता रहा है departmental ए का, तो बाय साइड में लिख दें क्या, बाय साइड में लिख दें by closing stock departmental A का कितना है सर, एक लाख। बोलता है उसके अंदर बीस हजार रुपए जुड़ा हुआ है जो ट्रांसफर किया था बी ने। कहने का मतलब सर ए का जो भी क्लोजिंग स्टॉक है ना, इसमें बीस हजार रुपए वो है जो किसने ट्रांसफर किया था सर, बी ने किया था। मतलब कि ट्रांसफर तो वाली बात तो नहीं बोला, बोला कि इसके अंदर बी ने जो भी व्हाटएवर करा हो उसका जुड़ा हुआ है। और यहां पे ध्यान रखना, जैसे मान लेते हैं ए है और बी है, अगर बी ए को ट्रांसफर कर रहा है और ए बोले ये मेरी कॉस्ट है, ये मेरी कॉस्ट है, तो that is वो सेलिंग प्राइस ही है। ब्रांच में भी देखा था हमने। अगर ए बी को, अगर बी बोले ना मेरी कॉस्ट है ये, तो वो सेलिंग प्राइस नहीं है, ठीक है। यानी जो दे रहा है वो कॉस्ट बोले तो सेलिंग प्राइस नहीं है, जो ले रहा है गुड्स को अगर वो कॉस्ट बोल दे तो सेलिंग प्राइस का पार्ट माना जाएगा। तो यहां क्या कहता है, एक बार फिर से ध्यान से पढ़े इस एडजस्टमेंट को। कहता है closing stock of department A one lakh include, इसमें जुड़ा हुआ है गुड्स डिपार्टमेंट बी से मिला है, और बी से कितना मिला हुआ है बीस हजार at cost to department A, जो कि डिपार्टमेंट ए का कॉस्ट था। यानी सर यहां पे ट्रांसफर नहीं हो रहा। पहले क्या करते थे सर, अगर बी ने ए को दिया है तो बी के लिए सेल्स हो जाता था और ए के लिए परचेज हो जाता था, यही होता था। यहां पे पूरे सवाल में ऐसा नहीं बोला है कि हमने उसको गुड्स दिया, लेकिन लास्ट लास्ट में बोल दिया उसके क्लोजिंग स्टॉक में सिर्फ जुड़ा हुआ है। तो मतलब सर अगर ट्रांसफर नहीं हुआ तो उसका स्टॉक दूसरे में कैसे जुड़ा हो सकता है? तो जवाब है इसने जो भी ट्रांसफर हुआ होगा ना उसने इस सेल्स में ही इंक्लूड कर दिया होगा।
समझ रहे हो बात को? अलग से ना बता के उसने सेल्स और परचेज में दिखा दिया होगा जोड़कर। तो चलो हमारी थोड़ी सी कंफ्यूजन को दूर कर दी उसने। तो सर यहाँ पे जो बीस हजार है इस पे स्टॉक रिजर्व निकलेगा, क्योंकि एक लाख क्लोजिंग स्टॉक तो दिखा नहीं सकते, इसमें बीस हजार जुड़ा हुआ है तो स्टॉक रिजर्व वो कहां चला जाएगा, जर्नल प्रॉफिट एंड लॉस में। चलिए अगले एडजस्टमेंट में कहता है कि closing stock of department B, जो बी का क्लोजिंग स्टॉक है that is two lakh rupees. Department B का क्लोजिंग स्टॉक कितना है, दो लाख रुपए। Include goods from department A, इसके अंदर डिपार्टमेंट ए से जो गुड्स मिला वो इंक्लूड है, और उस गुड्स की कीमत कितनी है, तीस हजार, कॉस्ट टू डिपार्टमेंट बी। यानी कहानी उल्टा हो गया। अभी तक हमने सवाल में देखा था एक ने इसको ट्रांसफर किया, एक ने इसको, बस बात खत्म। अब यहां पे क्या सवाल आ गया, इसने भी उसको दिया और दूसरे ने भी इसको दिया, यानी दोनों तरफ से बातें चल रही है। यानी सर इस वाले गुड्स के अंदर जो है किसने बेचा है इसको, ये वाला जो सेल्स है वो बेचा किसने, बी का तो क्लोजिंग स्टॉक है लेकिन इसमें ए ने बेचा हुआ है, है ना। और इस वाले में इसका तो क्लोजिंग स्टॉक है लेकिन किसने बेचा हुआ है इसको, और इस क्लोजिंग स्टॉक को सारा नहीं, इसमें सिर्फ मात्र, और इस वाले में कितना, बीस हजार, है ना। चलिए सर अब आगे क्या कहता है, आगे कहता है opening stock of department A and B include value of दस हजार एंड पंद्रह हजार taken from department B and department A respectively, cost transfer department. यानी कहता है सर बात सिर्फ यहीं तक नहीं है, जो ओपनिंग स्टॉक है इसके अंदर भी कुछ ना कुछ पार्ट जुड़ा हुआ है। कहता है जो ए का है ना उसमें कितना जुड़ा हुआ है, दस हजार जुड़ा हुआ है। ए वाले में कितना जोड़ रखा है और सर बी वाले में कितना जोड़ा हुआ है, पंद्रह हजार रुपए। चलो ठीक है सर, लेकिन अभी तक ये नहीं पता चला कि भैया क्या करना है नहीं करना है। कहता है the gross profit uniform year to year. देखो अब देखो आपने एक सवाल किया था जिसके अंदर क्या था सर, ओपनिंग स्टॉक का जीपी रेट अलग था। ओपनिंग स्टॉक का याद हो तो दिखा देते हैं कौन सा किया था सर, जिसमें ओपनिंग का तीस परसेंट दे रखा था, शायद यही था क्या, ये था। ओपनिंग स्टॉक का जीपी रेट कितना था, तीस परसेंट departmental और डेट दे दिया था, लेकिन क्लोजिंग का तब भी हमने निकाला था। लेकिन इस सवाल के अंदर सर जो जीपी रेट नए वाला निकलता है ना, वो नए वाला जीपी रेट तो कहां के लिए होता है, सिर्फ और सिर्फ क्लोजिंग के लिए होता है, ओपनिंग पे तो वो अप्लाई नहीं होता। लेकिन जो ये लाइन इसने बोल दिया ना, इस लाइन ने प्रूव कर दिया कि भैया year on year same GP रहेगा, यानी जो क्लोजिंग पे लगेगा जीपी वही किस पे होगा, ओपनिंग पे। इस लाइन ने बता दिया बस हमें।
तो सर हम यहाँ पे जीपी रेट भी निकालेंगे, तो जीपी पहले तो जीपी रेट निकालने के लिए हमें क्या चाहिए सर? जीपी अगर आपको निकालना है जीपी रेशियो, तो सिंपल सी बात है आपको जीपी चाहिए और क्या चाहिए, सेल्स चाहिए इंटू हंड्रेड। दोनों सवालों के सेल्स तो गिवन है, दोनों departmental के सेल्स तो गिवन है, लेकिन दोनों departmental का ग्रॉस प्रॉफिट नहीं गिवन, तो हम निकाल लेते हैं। तो ये आ गया कितने, ग्यारह लाख, ये आ गया हमारा ग्यारह लाख, और ये आ गया बारह और सत्रह लाख, और इधर आ जाएगा हमारा ग्यारह लाख और इधर आ गया सत्रह लाख। यहां पे लिख देंगे ग्रॉस प्रॉफिट ट्रांसफर कहां कर देंगे सर, पी एंड एल। तो अगर हम निकालते हैं तो कितना माइनस होगा, पचास सात लाख, तो ये कितने आएंगे, चार लाख, और इसको माइनस करें तो नहीं, नौ चार तेरह, साढ़े सात लाख, सात लाख पचास हजार। बाई साइड में आ जाएगा बाई जीपी, और जीपी आ जाएगा हमारा चार लाख, और यहाँ पे आ जाएगा सात लाख पचास हजार। सर ठीक है, मैं यहीं पी एंड एल भी बना लूंगा, पी एंड एल भी यहीं बना लेंगे। ये यहाँ तक रहेगा हमारा, ठीक है। पी एंड एल की बारी आएगी, नहीं नहीं मेरे पास नहीं, यहां बना लेते हैं पी एंड एल, यहां बना लेते हैं P and L. P and L में सबसे पहले तो नेट प्रॉफिट यहां से निकाल लेते हैं, दैट इज आपका ये आएगा चार लाख और सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड, चार लाख और सात लाख पचास हजार, और यहां हो गया टू नेट प्रॉफिट ट्रांसफर या profit transfer to general P and L तीन पचास, और ये कितना आ जाएगा, पिछहत्तर हजार माइनस करोगे तो छह लाख पिछहत्तर हजार। बाई साइड में आ जाएगा ये डिपार्टमेंट ए से और डिपार्टमेंट बी से तीन लाख पचास हजार और छह लाख पिछहत्तर हजार।
तीन पचास और छः पिछहत्तर। तो सर तीन पचास प्लस छः पिछहत्तर, सर दस लाख पच्चीस हजार। अब मजे की बात है सर, बस इसमें एक काम रह गया स्टॉक रिजर्व वाला, जिसका आप वेट कर रहे हो कि निकालेंगे कैसे। तो अब सबसे पहले जीपी रेशियो दोनों का निकाल लिया जाए, है ना। दोनों का अगर जीपी रेशियो निकाल लिया जाए, नेक्स्ट पेज पे निकाल लेते हैं डिपार्टमेंट ए का, यहां पे निकाल लेते हैं डिपार्टमेंट ए का जीपीआर, और फिर निकाल लेंगे डिपार्टमेंट बी का जीपीआर। तो सर डिपार्टमेंट ए का हमारा जो प्रॉफिट है वो है हमारा चार लाख और उसका सेल्स है वो दस लाख है, इंटू में हंड्रेड इंटू तो फोर्टी परसेंट। सर डिपार्टमेंट बी का मैं दिखा भी देता हूं, देखिए डिपार्टमेंट ए का सेल और जीपी, बी का पंद्रह और साढ़े सात, तो बी का हो गया साढ़े सात का प्रॉफिट और पंद्रह लाख इंटू में हंड्रेड, तो आपको पता चल गया इसका कितना है सर, फिफ्टी परसेंट है, है ना। क्या अच्छा ये दस लाख है, ठीक है, क्लियर है यहां तक। अब हमारा मुद्दा है कि पहले ओपनिंग स्टॉक पे रिजर्व निकाल लेते हैं। तो सर ओपनिंग स्टॉक पे रिजर्व हमें चालीस और पचास पता चल गया, तो यहीं लिख लेते हैं। सर ये वाला जो प्रॉफिट है ना, ये चालीस परसेंट के दर से कमाया गया है, चालीस प्रतिशत के रेट से कमाया गया, और ये वाला कमाया गया पचास परसेंट। देखो मैं आपको समझाने के लिए यहाँ लिख रहा हूं, एग्जाम में ऐसे लिख के नहीं आना है आपको, इस बात का ध्यान रखना। कुछ बच्चे इस तरीके से लिख के आएंगे तो मार्क्स नहीं मिलने वाला। चलिए सर जनरल एक्सपेंस भी बांट दिया, इसे हटा देते हैं। अब जीपी रेशियो पीछे निकाल ही लिया है तो यहाँ पे साफ साफ कर लेते हैं। क्या करना है सर, ओपनिंग स्टॉक, सबसे पहले opening stock. Sir opening stock A का भी लेंगे और डिपार्टमेंट बी का भी लेंगे। तो सर ओपनिंग स्टॉक जो डिपार्टमेंट ए और बी की हम बात करें तो कितने कितने हैं सर। ए का ओपनिंग स्टॉक डिपार्टमेंट पचास हजार है, लेकिन हम तो स्टॉक रिजर्व निकाल रहे हैं, जितना हिस्सा जुड़ा होगा वही लेंगे ना, तो कितना लेने वाले हैं दस हजार, और बी पे कितना है पंद्रह हजार। तो इसके ऊपर अगर स्टॉक रिजर्व निकाल लें, स्टॉक रिजर्व, तो इसके ऊपर कितने परसेंट रेट था, ए का बोल रहा था कि कितना कमाता है ए जीपी, लेकिन सर ए अपनी ओपनिंग स्टॉक में थोड़ी ना अपना रख लेगा। ए के ओपनिंग स्टॉक में किसका स्टॉक जुड़ा हुआ होगा, बी का जुड़ा होगा, तो जीपी किसका अप्लाई होगा, बी का। तो यहां पचास परसेंट अप्लाई करेंगे आप, सिंपल सा लगाओ कॉमन सेंस, तो सर पांच हजार रुपए आ गया, और यहां चालीस परसेंट अप्लाई करेंगे दैट इज छह हजार रुपए आ गया। पहले तो ये देख लीजिए ओपनिंग स्टॉक का, समझ में आई बात आपको? अब किस पे आ जाएंगे हम? सेम करने वाले हैं काम किस पे सर? क्लोजिंग स्टॉक पे। तो इधर क्लोजिंग स्टॉक का ले लेते हैं। तो डिपार्टमेंट ए और डिपार्टमेंट बी, तो डिपार्टमेंट ए का क्लोजिंग स्टॉक कितना था? एक लाख, और डिपार्टमेंट बी का कितना था? दो लाख। तो ए के ऊपर फिर से जीपी अप्लाई करेंगे, तो यानी स्टॉक रिजर्व निकालेंगे, तो कितना लगेगा इस पे सर? इस पे लगेगा पचास परसेंट, दैट इज आपका पचास परसेंट जीपी है, तो कितने आ जाएंगे? पचास हजार रुपए। सॉरी ये एक लाख तो था ही नहीं ना, बीस और दस था, मैंने टोटल ले लिया, मैंने ले लिया टोटल। एक लाख थोड़ी ना, एक लाख तो टोटल स्टॉक है और सारा इसी से थोड़ी लेंगे हम, तो इससे बीस हजार और एक से तीस हजार। तो इसके ऊपर हम स्टॉक रिजर्व अगर निकालते हैं तो फिफ्टी परसेंट मतलब के दस हजार और इस पे फोर्टी परसेंट मतलब के बारह हजार। अब बड़ी सिंपल सी बात है, ओपनिंग स्टॉक का रिजर्व हम इधर लिख देते हैं और क्लोजिंग का इधर लिख देते हैं। इस काम को आसान करने के लिए हम नेट भी कर सकते हैं। तो देखा जाए तो क्लोजिंग का अपना हमारा है ए का दस हजार और पांच हजार, तो नेट में पांच हजार रुपए बच रहे हैं। तो पांच हजार रुपए क्लोजिंग वाले का साइड ज्यादा है, तो इसलिए मैं स्टॉक रिजर्व लिख देता हूं यहां, स्टॉक रिजर्व। और departmental ए का कितना बन रहा है सर? पांच हजार। सेम बी का देखा जाए तो बारह हजार है और इसका छह हजार, तो बी का कितना बन रहा है? बी का बन रहा है छह हजार। अल्टीमेटली स्टॉक रिजर्व आ गया ग्यारह हजार और आप यहां पे प्रॉफिट निकाल सकते हो इजीली। सर प्रॉफिट अगर निकालते हैं यहां पे इजीली, प्रॉफिट की बात करें तो कितना प्रॉफिट निकल के आएगा? प्रॉफिट निकल के आएगा सर दस लाख पच्चीस हजार, दस लाख पच्चीस हजार और टू नेट प्रॉफिट या फाइनल प्रॉफिट बोल लो, ग्यारह माइनस कर देंगे तो दस लाख कितने आ जाएंगे? चौदह हजार रुपए। बस खत्म हमारा। तो ये हमारा स्टेप बाय स्टेप आंसर भी दे रखा है, जिसको आप क्या कर सकते हैं, वेरीफाई कर सकते हैं। बताइए समझ में आए? समीर का कहना है स्टॉक रिजर्व का मतलब क्या होता है? प्रॉफिट। स्टॉक रिजर्व का मतलब होता है प्रॉफिट, अनरियलाइज्ड प्रॉफिट का मतलब होता है प्रॉफिट, लोडिंग का भी मतलब क्या होता है हमारा? प्रॉफिट। नाम अलग अलग दे रखे हैं अकाउंट्स के अंदर, लेकिन सबका मतलब सिर्फ क्या है हमारा? प्रॉफिट का हिस्सा। बताइए किसी को कोई डाउट?